नमस्कार, आप सभी मेरा नाम है ASHOK VEER यादव एडवोकेट और मैं आप सभी के लिए लीगल एडवाइस वीडियोस अपलोड करता हूँ, जो कि आप सब लोग लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, शेयर करते हैं और सब्सक्राइब भी करते हैं। अब तक नहीं किया तुरंत करिएगा, दूसरे लोगों तक भी जानकारी को जरूर शेयर करिएगा। सबसे पहले जैसे आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि अगर पत्नी मायके जाके बैठ गई है और अब जो है धमकी दे रही है कि मैं तुम्हारे ऊपर केस कर दूंगी, या तुमसे बात नहीं कर रही है, या करने की प्लानिंग हो रही है, या आपको शक है कि भाई कर देगी, तो आपको सबसे पहले ये जो दो केस हैं वो आपको जरूर करने चाहिए। अगर आप नहीं करेंगे तो भविष्य में मैं कहता हूं कि आपकी ना ही तो कोर्ट सुनेगा, ना पुलिस सुनेगी, ना ही आपकी समाज सुनेगा। सबसे पहले आपको ये काम करना जरूरी है। अगर आप करेंगे तो आप आज नहीं, जब तक ये केस चलेंगे तब तक आपकी कोर्ट भी सुनेगा, पुलिस भी सुनेगी और सभी लोग समझ सुनेंगे आपके। कहते हैं ना कि ये जो जो लड़ाई है ना, जो पति पत्नी की लड़ाई है, वो बहुत लंबी चलने वाली है। कहते हैं ना वो एक एक डायलॉग है मूवी का, काफी लंबा लंबा दंगल चलेगा रे। तो वही है आपका कि अगर आपका डिस्प्यूट पत्नी से हो गया है और केस बाजी स्टार्ट हो गई है तो ये दंगल जो आपका लंबा ही चलना है। और इस दंगल में जीत आपकी हो, इसलिए मैं आपको टाइम टू टाइम अपडेट करता रहता हूं और टाइम टू टाइम आपको वो सलाह, वो एडवाइस देता रहता हूं, जिसकी वजह से हो सकता है कि आपकी जिंदगी संवर जाए, सुधर जाए, रास्ता ही रास्ते पर आ जाए और आप किसी भी हार का मुंह ना देख पाए। इसलिए मैं कहता हूं नए हैं तुरंत सब्सक्राइब करें, दूसरे लोगों तक भी जानकारी को जरूर शेयर करें। अब करना क्या है, काम की बात बात करते हैं। सबसे पहले जिस तरीके से अगर आपकी आपको लगता है कि पत्नी मेरी से लड़ाई झगड़ा कर, करके गई है और अब वो मुकदमा करेगी ही करेगी, क्योंकि जिसके साथ ये होता है, इसके साथ जिसके साथ ये प्रॉब्लम होती है, वो उसको खुद एहसास हो जाता है कि मेरी पत्नी रजामंदी से गई है या फिर झगड़ा कर गई है, वो मेरे पर केस करेगी या नहीं करेगी, वो सब कुछ आपको एहसास हो जाता है। अगर आपको ये एहसास हो रहा है कि पत्नी मेरी अब गई मायके, अब ना दोबारा नहीं आएगी, अब वो सिर्फ और सिर्फ केस ही करेगी मेरे ऊपर, तो आपको सबसे पहले आपको ये काम करना चाहिए कि एक तो उसको section nine Hindu marriage act के तहत लीगल नोटिस भिजवाएं। उसमें ये कहें कि मैं अपनी पत्नी को रखना चाहता हूं, लेकिन वो बेवजह मुझे से झगड़ा करती है और मेरे मेरा घर मेरा घर जो है छोड़कर चली गई अपनी मायके अपनी मर्जी से, लेकिन मैंने उसको कोई भी ना ही मैंने उसको मारा पीटा है, ना कोई लड़ाई झगड़े झगड़ा किया है, और स्वतः ही वो अपने आप चली गई है। और भी आपके केस के अकॉर्डिंग जो बातें आती हैं वो मैं आपको वो फिर केस के अकॉर्डिंग बताऊंगा, लेकिन अभी जो बेसिक बता रहा हूं ये चीज आपको बतानी है। सेक्शन नाइन के लीगल नोटिस में आपको ये चीजें लिखवानी है और लिखवा के एक कॉपी उसको भेजनी है और एक कॉपी अपने पास रखनी है। और इसमें ये बता दें कि आपको लीगल नोटिस भेजना है वो रजिस्टर्ड भेजना है, और दूसरा इसका जो समय है वो अर्जेंट वाला भेजें आप, जिसमें कि फिफ्टीन डेज में वो वापस आए और उसका रिप्लाई तुरंत आपको मिले। ये आपको पहले काम करना है, क्योंकि जब भी आपके ऊपर आपकी पत्नी section nine forty nine four ninety eight का केस करेगी, फोर नाइनटी एट ए या मेंटेनेंस डी बी, तो उसमें यही कहेगी कि मेरी पत, मेरे पति जो है मुझे छोड़ रहे हैं, वो दूसरी शादी कर रहे हैं, घर से निकाल रहे हैं, दहेज मांग रहे हैं, ये सब चीजें कहानियां बता के वो तुम्हारे ऊपर केस दर्ज करवाएगी।
ये पहला काम आपको करना है। दूसरा, जब आपकी पत्नी गई है, क्योंकि ये तो हो गया सिविल, इसमें कोई किसी को पनिशमेंट नहीं, कोई सजा नहीं, कुछ नहीं, ये सिर्फ आपके लिए बचाव भी है। साथ ही साथ में उसके केसेस, जो केस वो पत्नी भविष्य में करेगी आपके ऊपर, उनसे आपके लिए एक रामबाण इलाज मिल जाएगा। दूसरा, जब आपको लगता हो कि आपके ससुराल वाले, लड़के के घर वाले, मतलब लड़की के परिवार वाले या भाई उसका या माता पिता जो हैं, वो बहुत ही वायलेंट हैं, वो ना ही तो बात समझते हैं ना ही कुछ, और लड़की को और बढ़ावा दे रहे हैं कि भाई तुम ऐसा ही काम करो ताकि इसकी अकल ठिकाने आ सके, और गलत तरीके से आप लड़की को भड़का रहे हैं और परिवार खराब कर रहे हैं। ऐसे भी माँ बाप हैं जो मेरी नज़रों में हैं, काफ़ी मेरे पास क्वेरीज आती हैं, बता रहा हूँ आपके लिए। तो अगर आपको लगता है कि माँ बाप ऐसे हैं और इस तरह की चीज़ें उसको लड़की को समझा रहे हैं और वो भविष्य में उसको केस करने से, मतलब सेक्शन 498 का लड़की अगर केस करेगी तो उसको रोकेंगे नहीं, बल्कि और बढ़ावा देंगे कि चलो थाने चलते हैं, अभी इसके वो केस करेंगे, अभी इसकी अकल ठिकाने लगाते हैं। अगर ऐसा वो करते हैं या आपको लगता है कि वो ऐसे ही हैं, तो उन पर आप पहले से पहले एडवांस में, आज जिस दिन गई है उस दिन तुरंत उसी दिन की घटना, उसका पिता, उसका माँ, उसकी भाई, जो भी परिवार में लोग हैं, उन सभी के लोगों के नाम लिखवाएं, कहें कि मेरे घर से ये लोग आए, मेरे घर मारपीट मिटा पिटाई करी, जो भी आपके साथ झगड़ा हुआ है, कोई भी आपकी घटना हुई है, और मेरे घर से जो भी ज्वेलरी, पैसा, रुपया सब लेके चली गई है, ये सब कुछ आप बताएं और बताने के साथ में उसके ऊपर एफआईआर कराएं क्रिमिनल ऑफेंस में। एफआईआर कराने के बाद इन सभी लोगों को समझ में आ जाएगा कि वाकई कि लड़की का घर बिगाड़ना अच्छी बात नहीं है, फिर वो अपने आप तरीके से रास्ते पर आ जाएंगे। ये आपको इंस्टेंटली करना है। अगर आप इंस्टेंटली नहीं करेंगे और वेट करेंगे कि चलो पत्नी जब करेगी तब हम करेंगे, तो काफ़ी देर हो चुकी होगी, क्योंकि घटना जितना जल्दी आप दर्ज कराएंगे उतनी ही ताकतवर रहती है, उतनी ही उसमें सत्यता रहती है। अगर उसको आप देरी करेंगे, लेट करेंगे, तो वो सत्यता खत्म हो जाती है और झूठ के आधार पर लगता है कि ये पूरी कहानी मनगढ़ंत है, झूठी है। तो ये आपको सबसे पहले आपको ये काम करना है। ये दो काम अगर आपने करे तो आपको जीवन में किसी प्रकार से आपको कोई भी ना नुकसान होगा, ना आपकी पत्नी किसी प्रकार से आपको प्रताड़ित कर पाएगी। और भविष्य में अगर वो 498 केस इसके बावजूद भी करती है तो आपको ये एक और राइट मिल जाएगा आपको कानून के सामने कि ये रंजिशन करी गई है, और रंजिशन कोई भी किया हुआ एफआईआर या कोई भी दर्ज किया हुआ वो सबको झूठा माना जाता है। तो ये रंजिश आपको समझ में आ जाएगी कि वाकई ये चीज़ें हुई, क्योंकि पहले करोगे तभी पहले बचोगे, बाद में करोगे तो तब तक पिस चुके होगे, जब पिस जाओगे तो फिर बाद में आपके अंदर कोई करने की क्षमता बचेगी ही नहीं कि मैं कुछ इसके खिलाफ करूं। तो पहले से एडवांस में आप करें ये सब चीज़ें। मैं नहीं कहता कि आप घर बिगाड़ लें, परेशान कर लें, लेकिन अगर आपको लगता है कि ऐसी है तो आप जरूर करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा आज के समय में आप देखेंगे कोर्ट कचहरी थाने भरे पड़े हैं महिलाओं की वजह से। कहीं इतना अत्याचार हो रहा है क्या, पुरुष इतना अत्याचार कर रहा है? नहीं, ये कहीं ना कहीं मिसयूज ऑफ द लॉ है। और मिसयूज जब कर रही कर रही है महिला तो फिर आप भी सच्चाई पर आइएगा और सच बात कानून तक पहुंचाइएगा कि मेरे, मैंने कुछ ऐसा नहीं किया है, बल्कि मेरे पर झूठे मुकदमे दर्ज कराए गए हैं। I hope so कि मेरे द्वारा दी हुई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। अगर आपको कोई भी लीगल एडवाइस इसके बारे में हमें हमसे चाहिए तो आप हमारे दिए हुए नंबर पर हमें संपर्क कर सकते हैं और हमारी लीगल एडवाइस भी हमसे आप ले सकते हैं। तो बहरहाल आज का वीडियो इतना ही बस। अगर आप नए हैं तुरंत सब्सक्राइब करें, दूसरे लोगों तक भी जानकारी को जरूर शेयर करें। आज का वीडियो देखने आपसे बहुत धन्यवाद।